Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही अच्छे से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए अरबी के डंठल की बड़ी की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे आप एक बार बनाएंगे ना तो सारी सब्जियों का स्वाद भूल जाएंगे, इतना ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। तो देर किस बात की फ्रेंड्स, चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा ताकि मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो चलिए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने अरबी के डंठल की वड़ियाँ ली हैं। फ्रेंड्स, अगर आप इस वड़ी की रेसिपी देखना चाहते हैं, मैंने अरबी के डंठल से ये वड़ी किस तरीके से बनाई है, तो आप मेरे चैनल पे विजिट कर सकते हैं। मैं रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ये जो बड़ियां हैं इसकी सब्जी में कौन-कौन से मसाले जाएंगे चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है प्याज, लहसुन, तेजपत्ता, अदरक, दो हरी मिर्च, सूखी मिर्च, जावित्री, दालचीनी, लौंग, स्टार एनिश, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, काली मिर्च और ज़ीरा। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे लिया है एक बड़े साइज़ का टमाटर जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है और गार्निश के लिए हरा धनिया। तो सबसे पहले हम इन मसालों को पीस लेते हैं। तो ग्राइंडिंग जार में सारे मसाले डाल के मैंने इस तरीके से पीस लिया है। ये जो पीसा हुआ मसाला है इसमें मैं कुछ सूखे मसाले ऐड करूंगी, जैसे कि हल्दी पाउडर, सब्जी मसाला, धनिया पाउडर। धनिया पाउडर हम थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे, यानी कि एक बड़े चम्मच के करीब। लाल मिर्च पाउडर, ये तीखी वाली है, स्वाद के अनुसार नमक और लास्ट में हम लेंगे गरम मसाला। इसके साथ ही मैंने तड़के में लिया है दो तेजपत्ता, सूखी मिर्च, जीरा, मेथी और हींग। इस सब्जी को बनाऊंगी मैं सरसों के तेल में। आप अपनी मनपसंद किसी भी कुकिंग ऑयल में इसे बना सकते हैं। ये जो बड़ियां हैं इसको मैं आलू के साथ बनाऊंगी। तो आलू को मैंने अच्छे से धोकर ऐसे टुकड़े में कट कर लिया है। वड़ी की जो मात्रा है आप अपने हिसाब से कम या ज्यादा कर सकते हैं, जितनी आपको वड़ियां चाहिए। तो चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैंने रख दिया है कढ़ाई गर्म होने के लिए। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम पे रखना है और उसमें डालेंगे एक बड़े चम्मच के करीब सरसों का तेल। तेल अच्छे से गर्म होते इसमें डालेंगे वड़ियां और वड़ी को अच्छे से हमें भून लेना है जब तक ये सुनहरा ना हो जाए। फ्रेंड्स, आपकी तरफ ये जो बड़ियां हैं इन्हें किन नाम से जाना जाता है मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। हमारी तरफ तो इसे अदौरी के नाम से भी जाना जाता है। तो आप देख सकते हैं बड़ियाँ जो है हमारी अच्छे से सुनहरी हो गई हैं, बहुत ही बढ़िया से भुन गई हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इसी तेल में हम डालेंगे आलू और आलू को भी हमें सुनहरा होने तक अच्छी तरीके से भून लेना है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए, यूजफुल लगे तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, आलू भी हमारा अच्छे से भून गया है, सुनहरा हो गया है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से मैंने आलू और बड़ियों को अच्छे से भून लिया है।
अब इसी गरम तेल में हम डालेंगे तड़का, जो मैंने आपको बताया था, ज़ीरा, मेथी, सूखी मिर्च और तेज़पत्ता वाली हींग भी डाल देते हैं। और थोड़ा सा जैसे ही ज़ीरा मेथी का कलर चेंज हो जाए तब हम डालेंगे इसमें टमाटर और टमाटर को हमें अच्छे से भून लेना है। ये जल्दी से भून जाए इसके लिए हम इसे ढक के पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, टमाटर हमारा काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। तो इस तरीके से हमें मैश करते हुए थोड़ी देर टमाटर को हमें और भून लेना है। जैसे ही टमाटर अच्छे से भून जाए तब हम इसमें डालेंगे मसाले जो हमने पहले पीस कर तैयार किया था। मसाले और टमाटर को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे लगातार चलाते हुए हमें बहुत ही बढ़िया से भून लेना है। ये जल्दी से पक जाए इसके लिए हम इसे ढक के भूनेंगे। बीच बीच में मसाले को चलाते रहना है, चेक करते रहना है ताकि जो हमारे मसाले हैं जले ना। तो आप देख सकते हैं मसाले के ऊपर तेल बहुत ही बढ़िया से दिख रहा है, यानी कि जो हमारा मसाला है बहुत ही बढ़िया से पक गया है। मसाला जो है हमारा अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें डालेंगे वड़ियाँ और आलू जो हमने पहले ही भूनकर तैयार कर लिया था। इसे अच्छे से हम मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे और एक से दो मिनट के लिए इसे हमें भून लेना है ताकि मसाले का जो फ्लेवर है वड़ियों के अंदर और आलू के अंदर बहुत ही बढ़िया से आ जाए। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, सब्जी को मैंने बहुत ही बढ़िया से भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो आपको जितनी ग्रेवी चाहिए आप उस हिसाब से इस सब्जी में पानी डाल सकते हैं। याद रखें फ्रेंड्स, वड़ियाँ जो है पानी बहुत ही ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेती हैं, तो उस हिसाब से आप इसमें पानी ऐड करें। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। मुझे थोड़ा सा इसमें पानी कम लग रहा है तो मैं थोड़ा सा पानी इसमें और ऐड करूंगी, क्योंकि मुझे इस सब्जी को खाना है चावल के साथ। चावल के साथ खाइए या रोटी पूरी पराठे, आप किसी के साथ भी खाइए, ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो इसे हम पाँच मिनट के लिए ढक देंगे। बीच बीच में इसे चलाते रहना है, चेक करते रहना है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, सब्जी के ऊपर तेल हमारा अच्छे से दिखने लगा है और बहुत ही बढ़िया से ये देखिए वड़ियाँ जो है हमारी बहुत ही बढ़िया से पक गई हैं। ये देखिए ये कितनी अच्छे से टूट रही हैं। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से अरबी के डंठल की वड़ियों से सब्जी बना सकते हैं। इसे गार्निश कर लेते हैं हरा धनिया से। अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं और धनिया को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है सब्जी में। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से अरबी के डंठल की वड़ियों की सब्जी बना सकते हैं। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये सब्जी इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है कि आप एक बार बनाएंगे ना तो सारी सब्जियों का स्वाद भूल जाएंगे इस सब्जी के आगे। ये इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। तो चलिए फ्रेंड्स, देर न करते हुए इसे फटाफट से हम सर्व कर लेते हैं। फ्रेंड्स, मैंने इन वड़ियों को कैसे बनाया है, अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। मैं रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितनी ज़्यादा मज़ेदार लग रही है ये सब्जी। तो फ्रेंड्स, आपको ये सब्जी की रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए, यूजफुल लगे तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में। इस सब्जी को हम गार्निश कर लेते हैं हरे धनिया से ताकि देखने में ये और भी ज़्यादा टेम्पटिंग लगे। प्लीज़ फ्रेंड्स, इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा।
आपके एक लाइक से मेरा हौसला बहुत ही ज़्यादा बढ़ता है और मैं कोशिश करती हूँ ऐसी यूनिक, मज़ेदार और हेल्दी रेसिपी आप लोग के लिए लेकर आऊँ। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.